हाई गाईज वेलकम वेक तू माई चैनल मिश्टर सेनी व्लोग आज मैं आया हूं पूने सिटी के बहुत ही अमेजिंग प्लेस राजियो गांधी जियोलोजिकल पार्क में गाईज तो आप सो मैं सब दिखाने वाला हूं यहां पर बहुत अलग लग जानवर रहते हैं गाईज तो देखें पार्क के अंदर आते ही कितना बड़ा बंदर है घूम रहा है बहुत बड़े बड़े बंदर थे और गाईज वो सामने देखिए सर्पो ध्यान लिखा हुआ इधर साप ही साप दिखाए देंगे आपको तो हम नजदिक जाकर आपको दिखाते हैं बने र साप है पेट पर देखिए कितना बड़ा पीला साप लिपट रहा है और नीचे एक और पानी में सोया हुआ है यहां पर गाईज बहुत बड़े-बड़े अलग-लग नसल के साप थे छोटे से लेकर बड़े तक जहरीले साफ थे देखे पेड़ से किस तरह से नीचे उतर रहा है इनकी हाइड काफी बड़ी थी गाईच है साथ फुट से ज़्यादा थी और इदर कच्छुआ है और इदर गाईच देखिए ये नकली साफ है जिसके पास में फोटो ले सकते हैं और इदर और देखिए गाईच काली धारियों वाला साफ पेड़ पर देखिए किस तरह से बेठा हुआ है और इदर देखिए ये बहुत बड़ा अजगर साफ है गाईच जो इसके अंदर बेठा हुआ है इन हैरी पत्तियों के निचे देखिए गाईच और इदर छोटे छोटे कच्छवा देखो किस तरह से चल रहे हैं धीरे धीरे और इसके अंदर भी साफ है गाईच ये देख सकते हो हैरे हरे साफ जो दिखाई दे रहे हैं पेड़ पर और इदर गाईच ये मग्गरमच है देखिए किस तरह से भार सोया हुआ है और एक और अंदर इदर पानी में है और एक ये इदर भार बेठा हुआ है गाईच किस देखिए इसमें और नाग है हम आपको दिखाते हैं फास से जाकर और ये और देखिए दो काले साफ हैं गाईच एक तो देखिए किस तरह से लिपट कर दिवार के सारे बेठा है और एक चल रहा है और इदर देखिए पानी में बहुत सारे साफ हैं गाईच दिवार के सारे कोने में और इदर पेड़ पर भी और ये एक और इदर मगरमच है और इधर गाईज ये फोटो लेने का है जो साब का चित्तर बना हुआ है यहाँ पीछे उसमें एक अजगर है तो अजगर भी आपको दिखाता हूँ मैं इसमें बहुत बहुत बड़े अजगर रहते हैं गाईज तो आपको दिखाता हूँ अभी अंदर चलकर और इसके अंदर देखे गाईज ये दो बड़े अजगर और हैं गाईज तो हमने आपको अजगर सरफ दिखाए और किंग कोबरा यह सब दिखाए अभी मैं और अधित्या थक चुके हैं काईज उस देर के लिए हम रेक्ट कर रहे हैं फिर आगे ले चलते हैं आपको तो बने देख सकते हो कितने प्रेटक आये हुए हैं कितनी भीड लगी हुई है आप इचे का देख सकते हो इधर कितने पेड़ कोदे लगे हुए हैं और नीचे का व्यू देखे गाईज कितना अच्छा है गाईज तो आप देख सकते हो इधर पेरे पीछे मोर है इसमें मोर है क्री आप देख सकते हो कितना बड़ा पार्क है। गाइस यह इंडिया में दूसरे या तीसरे नमर पर देखेरfest में बूरा देख और ओड़े आप सब CHC और वह गाइस पीछे काले काले दो दूर देख सकते हो उधर शच देख्वाई कर से ओप। और अभी मैं और अभी चाह चड़ रहे हैं उधर आपको दिखाते हैं और गाईज देखें इधर भी सब लोग जो प्रेटक आये हुए वो रेस्ट कर रहे हैं और खाना खा रहे हैं आप ही आओ तो इसमें रेस्ट करने की जगह भी है अराम कर सकते हो और इसके अंदर देखें गाईज जंगली बिल्ली है और इधर ये एक गिलेरी है गाईज जो अंदर घूम रही है मुझे जुआ भी नहीं ऐसा वैसा कुछ हुआ भी नहीं नगर से टाने फुई बेच अपनी आखों आखों में शैपानी हो गई सही आने देखा ऐससे मैं पानी पानी हो गई मैं पानी पानी हो गई और इधर देखे गाईज कितना बड़ा भालू है घूम रहा है यहां पर बहुत सारे भालू थे और इसमें गाईज देखे कितनी हिरन है यहां पर हिरनों का बहुत ज़्यादा जुंड है बहुत सारी हिरन थी और इधर गाईज यह सांबर और चितल है जिसके बड़े बड़े सींग होते हैं आप देखे यह भी भोस संक्या में थे गाईज और वो देखे गाईज पेड़ों के बीच से ताइगर जा रहा है बाग आप देख सकते हो और इधर गाईज यह जंगल का राजा सेर है जो एक ही था और बहुत ज़्यादा दूरी पर बेटा हुआ था इसका वीडियो में ने जूम करके बनाया था और यह गाईज इधर जो आपको धारियो वाला दिख रहा है यह चिता है और यह एक और इधर बाग है जो मस्ती कर रहा है आप देखिए पेड़ों के बीच में और यह गाईज बलेक वाली यह बैंस होती है जंगली जिसके बहुत बड़े सिंग होते हैं और इधर गाईज यह इंडियन छोटी छोटी हीरन है इनका भी बहुत बड़ा जून था गाईज और इधर देखिए गाईज यह नील गाई है इसको राजस्तान में रोज बोलते हैं लेकिन इसका हिंडी नाम जो है वो नील गाई है और देखिए किस तरह से गास चार रहे हैं जंगल में काफी संक्या में थे और इधर गाईज यह चिंका रहे हैं दो अंदर जो देखिए किस तरह से इधर उदर घूम रहे हैं और यह एक और बहुत ज़्यादा खतरनाक जानवर होता है जो देखिए गाईज अंदर इस तरह से ठेल रहा है अब इस्ताम का वक्त हो गया अभी हम घर जाने वाले हैं तो वह लोग का एंड करते हैं तो गाईज देखिए अभी हम पारक के बीच में खड़े हैं और देखिए कितने प्रेटक है इजर आ रहे हैं जा रहे हैं आप देख सकते हो बहुत भीड लगी हुई है तो गाईज अगले विलोग में तब तक के लिए बाई